जय हिंद साथियों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम जानेंगे कि विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव को लेकर पीठासीन की डायरी हम किस प्रकार से तैयार करेंगे। इसके लिए जो आपको उपबंध चौदह भरना होता है, इसमें सबसे पहले लिखा है निर्वाचन क्षेत्र का नाम स्पष्ट अक्षरों में। तो जिस विधानसभा या लोकसभा के लिए निर्वाचन हो रहा है उसका क्रमांक और नाम यहाँ पर भर देना है। जैसे यहाँ आठ खजुराहो भर दिया गया है। आगे मतदान की तारीख, तो जिस डेट में आपके यहाँ चुनाव हो रहा है वह डेट आपको यहाँ पर इस प्रकार से भर देना है। इसके बाद है मतदान केंद्र की संख्या व नाम, जहाँ पर आपकी ड्यूटी लगी हुई है उस मतदान केंद्र का क्रमांक और नाम यहाँ पर भर देना है। इसके बाद है मतदान केंद्र निम्न में से कहाँ स्थित है, शासकीय में है, निजी भवन में है या अस्थायी संरचना में है। तो ज़्यादातर जो मतदान केंद्र होते हैं वे शासकीय भवन में ही स्थित होते हैं, तो आपको यहाँ शासकीय लिख देना है। इसके बाद है स्थानीय रूप से भर्ती किए गए मतदान अधिकारियों की संख्या यदि कोई हो तो भरना है। यदि पीठासीन अधिकारियों को जो है पावर होते हैं, यदि उसके यहाँ कोई मतदान या उसके मतदान दल का कोई अधिकारी बीमार हो गया है या कोई ऐसी घटना घट गई है तो पीठासीन अधिकारी स्थानीय शिक्षक या आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को मतदान अधिकारी नियुक्त कर सकता है। अगर ऐसी कंडीशन आपके यहाँ घटित हुई है तो आपको भरना है, अन्यथा निरंक कर देना है। इसी प्रकार से यहाँ लिखा हुआ है कारण, यदि आपने जो है मतदान अधिकारी की नियुक्ति की है तो उसका कारण क्या है कि किस कारण से आपने उसकी नियुक्ति की है। इसके बाद है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन। पहला है उपयोग में लाई गई नियंत्रण यूनिट की संख्या, तो आपको यहाँ संख्या लिखनी है कि एक यूनिट उपयोग हुई है कि दो उपयोग हुई हैं। कभी कभार क्या होता है मशीन ख़राब हो जाती है तो हम, हम एक से अधिक कंट्रोल यूनिट का उपयोग करते हैं, तो वहाँ संख्या भरनी है। इसके बाद नीचे दिया है उपयोग में लाई गई कंट्रोल यूनिट की क्रम संख्या, तो जो क्रम संख्या यहाँ ऊपर भर दी गई है इसको आपको यहाँ पर भर देना है। जो क्रम संख्या है एड्रेस टैग में लिखी होती है और साथ ही मशीन के पीछे भाग में चस्पा होती है, तो इसको देखकर आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद है उपयोग में लाई गई मतदान यूनिट की संख्या, आपके यहाँ कितनी मतदान यूनिट का उपयोग हुआ है, एक या दो, उनकी संख्या आपको यहाँ लिख देनी है। यदि आपके यहाँ जो अभ्यर्थी हैं पंद्रह से ज़्यादा हैं, यानी कि सोलह हैं या सत्रह हैं, तो आपके यहाँ दो यूनिट का उपयोग होगा, अन्यथा एक बैलेट बैलेट एक जो है मतदान यूनिट का उपयोग होगा। तो आपको यहाँ संख्या लिख देनी है और जो ये क्रमांक है इसको आपको यहाँ पर भर देना है। ये क्रमांक जो है एड्रेस टैग में लिखा होता है, साथ ही मशीन के पीछे भी चस्पा होता है। इसके बाद है उपयोग में लाई गई पेपर सीलों की संख्या, अर्थात जो पेपर सील है या हरिपत मुद्रा है, कितनी संख्याओं जिनका उपयोग आपने किया है वह संख्या भर देनी है। अमूमन एक ही भरना होता है इसमें। और उसकी पेपर सील की जो क्रम संख्या है, अर्थात जो हरिपद मुद्रा है उसका जो क्रमांक है आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद है प्रदाय किए गए विशेष टैग की संख्या। जो स्पेशल टैग आपको प्राप्त होते हैं, ज़्यादातर संख्या में तीन ही प्राप्त होते हैं, उनकी जो संख्या है, क्रमांक है, यहाँ पर भर देना है। जैसे हमने भर दिया है एक सौ तैंतालीस से लगा के एक सौ, सॉरी, एक सौ इकतालीस से लगा के एक सौ तैंतालीस तक, तो ये भर देना है। फिर इसके बाद है उपयोग में लाए गए विशेष टैग की संख्या, अर्थात जिनका उपयोग आपने किया है उसकी संख्या आपको यहाँ पर भर देनी है। ज़्यादातर एक ही उपयोग होता है तो एक ही भरना है हमें। जहाँ पर क्लोज बटन होता है वहाँ पर इसको लगाया जाता है कंट्रोल यूनिट में। इसके बाद है उपयोग में लाए गए विशेष टैग की क्रम संख्या, तो जिस स्पेशल टैग का आपने उपयोग किया है उसका क्रमांक आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद उपयोग में न लाए गए वापस किए गए विशेष टैग की क्रम संख्या, जैसे आपने एक सौ इकतालीस नंबर का उपयोग कर लिया तो एक सौ बयालीस और एक सौ तैंतालीस बचा, उनकी क्रम संख्या आपको यहाँ पर इस प्रकार से लिख देना है। इसके बाद है प्रदाय की गई स्ट्रिप सील की संख्या, तो स्ट्रिप सील जो है अब जो है इसका उपयोग बंद हो गया है वर्तमान चुनाव में, तो यहाँ पर आपको हर जगह निरंक ही भर देना है। इसके बाद आगे है केवल उन मतदान केंद्रों में जहाँ वीवीपैट सिस्टम उपयोग किया गया है, तो उपयोग में लाए गए प्रिंटरों की संख्या, यदि आपके यहाँ वीवीपैट का उपयोग हुआ है तो भरना है। अब जो है सभी चुनाव में जो है वीवीपैट का उपयोग हो रहा है तो उनकी संख्या आपको यहाँ पर भर देनी है। प्रिंटर की जो क्रम संख्या है उसको भी यहाँ से यहाँ पर भर देना है। जैसे कि हमने बतलाया, ये संख्या जो है एड्रेस टैग में लिखी होती है और चस्पा भी होती है। इसके बाद है ऐसे प्रत्याशियों की संख्या जिन्होंने मतदान केंद्र पर एजेंट नियुक्त किए हैं, तो उनकी संख्या भर देनी है कि ऐसे कितने अभ्यर्थी हैं जिन्होंने जो है मतदान केंद्र पर अपने एजेंट या मतदान अपकर्ताओं की नियुक्ति की है। इसके बाद है मतदान अपकर्ताओं की संख्या जो मतदान आरंभ होने के समय उपस्थित थे, अर्थात जो मतदान सात बजे मान लो होता है प्रारंभ, तो कितने एजेंट जो है उपस्थित थे, उनकी संख्या लिख देनी है। इसके बाद है जो विलंब से आए हैं, यदि कोई है तो उनकी संख्या लिख देनी है। और ऐसे मतदान अपकर्ता जो मतदान की समाप्ति पर उपस्थित थे वो कितने थे, उनकी संख्या यहाँ पर भर देनी है। इसके बाद है मतदान केंद्र पर नियत मतदाताओं की कुल संख्या, तो आपके मतदान केंद्र में चिन्हित प्रति के अनुसार कुल कितने मतदाता थे वह यहाँ पर भरना है। आपको ध्यान देना है कि जैसे आपके यहाँ मान लो सात सौ सोलह मतदाता थे चिन्हित प्रति के अनुसार और आपके यहाँ चार ईडीसी का प्रयोग हुआ है, अर्थात ऐसे ईडीसी जो है, जो कर्मचारी होते हैं जिनकी ड्यूटी चुनाव में लगी होती है उनको जारी किया जाता है, उसको कहते हैं इलेक्शन ड्यूटी सर्टिफिकेट। वह कर्मचारी जो है मशीन के माध्यम से वोट डाल सकते हैं। तो सात सौ सोलह ये हो गए और चार ये हो गए, इस प्रकार से कुल हो गए सात सौ बीस। तो आपको यहाँ पर सात सौ बीस भर देना है। इसके बाद है निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति के अनुसार मत देने के लिए अनुज्ञात किए गए निर्वाचकों की संख्या, अर्थात कितने मतदाताओं ने जो है मत का प्रयोग किया है या वोट डाले हैं उनकी संख्या यहाँ पर भर देना है। इसके बाद है ऐसे निर्वाचकों की संख्या जिनको मतदाता रजिस्टर में दर्ज किया गया है, तो आपको यहाँ पर पाँच सौ तिरसठ भर देना है। इसके बाद है मतलब यहाँ पर भरना है चिन्हित प्रति में कितने मतदाता चिन्हित प्रति के अनुसार जो है, भाई कुल मतदाता थे सात सौ बीस, सात सौ बीस में जो है चिन्हित प्रति के अनुसार हमने जिनको टिक किया है वो है पाँच सौ तिरसठ। इसी प्रकार से मतदाता रजिस्टर में जिनको दर्ज किया है वो है पाँच सौ तिरसठ और मतदान मशीन के अनुसार रिकॉर्ड किए गए मतों की संख्या है पाँच सौ इकसठ। दो ऐसे मतदाता थे जिन्होंने वोट नहीं डाला या कहें वोट डालने से मना कर दिया है। आगे देखो लिखा है ऐसे निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने मतदान दे, न देने का विनिश्चय किया हो, यदि कोई है तो भर देना है। तो एक मतदाता ऐसा है जिन्होंने जो है मतदान न देने का विनिश्चय किया है। साथ ही हमने पहले बतलाया है मत मतपत्र लेखा में या अभिलिखित मतों के लेखा में कि एक मतदाता ऐसा था जिसने जो है मतदान देने से मना कर दिया है। साथ ही एक मतदाता ऐसा था जिसको पीठासीन अधिकारी ने मतदान प्रक्रिया का उल्लंघन करने के कारण मत देने से मना कर दिया था। तो कुल मतदाता हो गए दो जिनका वोट मशीन में नहीं डला है। तो इस प्रकार से पाँच सौ तिरसठ में दो माइनस करके हमने यहाँ पाँच सौ इकसठ भर दिया है। इसके बाद जो है जो प्रथम मतदान अधिकारी है उसके हस्ताक्षर यहाँ पर आपको लेना है और मतदाताओं के रजिस्टर के भार साधक मतदान अधिकारी के हस्ताक्षर अर्थात जो है मतदान अधिकारी क्रमांक दो के हस्ताक्षर यहाँ पर लेना है। इसके बाद है निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने मत दिए, तो कुल जो है पाँच सौ इकसठ में जो है दो सौ तिरसठ पुरुष और दो सौ अठहत्तर महिलाओं ने वोट डाले हैं। और यदि कोई आपके यहाँ थर्ड जेंडर है तो भरना है, अन्यथा छोड़ देना है। इस प्रकार से कुल कितने पुरुष और कुल कितनी महिलाओं ने वोट डाला है उनका विवरण भरना है और कुल टोटल भर यहाँ पर भर देना है। इसके बाद है चैलेंज वोट। यदि आपके यहाँ कोई चैलेंज वोट हुआ है या परीक्षण मत हुआ है तो भरना है, अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है।
इसके बाद है उन व्यक्तियों की संख्या जिन्होंने निर्वाचन ड्यूटी प्रमाण पत्र अर्थात एडीसी का प्रयोग करके मत दिए हैं। जैसे कि हमने आपको बतलाया था कि 716 कुल मतदाता थे और चार एडीसी जारी हुई हैं जिनके माध्यम से मत मतलब कर्मचारियों ने वोट डाले हैं। इस प्रकार से कुल मतदाता हो गए थे 720। तो इस प्रकार से चार एडीसी का उल्लेख यहाँ पर हमें करना है। इसके बाद है अप्रवासी या एनआरआई मतदाताओं की संख्या जिन्होंने मतदान किया है। यदि आपके यहाँ कोई ऐसी संख्या है तो भरना है, अन्यथा निरंक कर देना है। उन निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने साथियों की सहायता से मत मत दिए हैं, जैसे वृद्ध है, शिथिल है या दिव्यांग मतदाता है जिन्होंने साथी का के माध्यम से मतदान किया है, तो उनकी संख्या यहाँ पर भरना है, अन्यथा छोड़ देना है या निरंक कर देना है। उन मतदाताओं की संख्या जिन्होंने प्रॉक्सी के माध्यम से मतदान किया है, अगर कोई प्रॉक्सी मत आपके यहाँ वोट डला है तो भरना है, अन्यथा छोड़ देना है। इसके बाद है निविदत या टेंडर मतों की संख्या। अगर आपके यहाँ कोई टेंडर वोट डाले गए हैं तो भरना है, अन्यथा यहाँ छोड़ देना है। इसके बाद है निर्वाचकों की संख्या जिनकी उम्र के बारे में घोषणाएं प्राप्त की हैं। जैसे कोई यदि कोई मतदाता आता है, आपको लगता है कि उसकी उम्र बहुत कम है, तो हम जो है उससे घोषणा भरवा सकते हैं। अगर यदि आपने कोई घोषणा ऐसी भरवाई है तो यहाँ पर भरना है, अन्यथा नील कर देना है। इसके बाद है जिन्होंने घोषणाएं भरने से मना कर दिया हो, यदि कोई ऐसी घटना हुई है तो भरना है, अन्यथा निरंक कर देना है। इसके बाद है क्या मतदान स्थगित करना आवश्यक था। यदि आपके यहाँ कोई ऐसी घटना घटित हो गई है कि मतदान बंद करना पड़ा हो तो यहाँ जो है भरना है, अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है। इसके बाद है प्रत्येक दो घंटे में डाले गए मतों की संख्या। आपको यहाँ प्रत्येक दो घंटे में डाले गए मतों की संख्या का उल्लेख करना है। तो जैसे कि सात से प्रातः सात बजे से प्रातः नौ बजे तक कुल कितने मतदाताओं ने वोट डाला, पैंतीस है। अब नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक बासठ, आपको यहाँ जोड़ कर नहीं भरना है, ठीक है। नौ से ग्यारह के बीच में कुल कितने मतदाताओं ने वोट डाला ये भरना है। इस प्रकार से ग्यारह से एक, एक सौ आठ, फिर एक से तीन पचासी, तीन से पाँच एक सौ बारह, और पाँच से मतदान समाप्त तक एक सौ उनसठ। इनका जोड़ भी पाँच सौ इकसठ आना चाहिए, अर्थात आया होगा। जितने मत मशीन में पड़े हैं उनका जोड़ उतना ही होगा, अर्थात इन सभी का जोड़ जो है मशीन में डाले गए कुल मतों के बराबर होगा। इस प्रकार से हमें जो है प्रत्येक दो घंटे में मशीन में डाले गए मतों की संख्या भर देनी है। इसके बाद है मतदान समाप्त होने के समय लाइन में खड़े मतदाताओं को जारी की गई पर्चियों की संख्या। यदि आपके यहाँ जैसे मान लो छः बजे तक मतदान का समय है और आपके कैंपस में मतदाता खड़े हैं तो उनको जो है पीठासीन अधिकारी पर्ची जारी करता है, तो उन पर्चियों की संख्या हमें यहाँ पर भरनी है कि कितनी पर्ची जारी की गई हैं। तो मान लो कुल मतदाता थे 25, तो पीठासीन अधिकारी जो है अंतिम जो व्यक्ति लाइन में लगा है वहाँ से शुरू करके जो ये पहला मतदाता है उसको उल्टे क्रम में पर्ची जारी करता है, तो उस पर्चियों की संख्या लिख देनी है। इसके बाद मतदान समाप्त का वास्तविक समय, जब आखिरी मतदाता द्वारा मतदान कर दिया गया हो, तो जब अंतिम मतदाता आता है, वोट डालता है, तो उसका समय हमें यहाँ पर भर देना है कि उसने कितने समय मतदान किया है। तो इन्हें भर दिए सात बजकर दस मिनट पर सायंकाल। आगे लिखा है ब्यौरों सहित निर्वाचन अपराध, यदि आपके कोई निर्वाचन अपराध हुआ हो, बूथ कैप्चरिंग वगैरह कुछ भी हुआ हो तो भरना है, अन्यथा निरंक कर देना है। आगे लिखा है जैसे मतदान केंद्र से 100 मीटर की दूरी के भीतर मत संयाचना कोई घटना घटित हुई है तो भरना है, अन्यथा छोड़ देना है। मतदाताओं द्वारा प्रतिरूपण करना तो उन्हें निरंक कर दिया। इसी प्रकार से मतदाताओं को रिश्वत देना है तो निरंक कर दिया। भयभीत करना है मतदाताओं को तो यहाँ निरंक कर दिया। मतदान पर कब्जा करना है तो निरंक कर दिया। यदि कोई घटना आप यहाँ घटित हुई है तो उल्लेख करना है, अन्यथा आपको यहाँ पर निरंक कर देना है। इसके बाद है क्या निम्नलिखित कारणों से मतदान में विघ्न या बाधा उपस्थित हुई है? कोई बलवा हुआ है, खुली हिंसा हुई है, कोई प्राकृतिक घटना हुई है, बूथ पर कब्जा हुआ है, मतदान मशीन विफल हो गई है अर्थात खराब हो गई है, या अन्य कोई कारण है। अगर कोई कारण से मतदान बाधित हुआ है तो भरना है, अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है या निल कर देना है। इसके बाद है क्या मतदान केंद्र पर उपयोग में लाई गई किसी भी मतदान मशीन को पीठासीन अधिकारी की अभिरक्षा से अवैधानिक रूप से छीनकर आकस्मिक या जानबूझकर गुम करके या नुकसान पहुंचाकर छेड़छाड़ करके मतदान को दूषित किया गया है। यदि कोई ऐसी घटना घटित हुई है तो भरना है, अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है। आगे है प्रत्याशियों या अभिकर्ताओं द्वारा की गई गंभीर शिकायतें, यदि कोई हो, यदि कोई प्रत्याशी आता है या एजेंट जो आते हैं वो कोई शिकायत करते हैं, कोई गंभीर प्रकार की शिकायतें हैं, यदि उनने कुछ ऐसा किया है तो उसका उल्लेख करना अन्यथा या छोड़ देना है। आगे है विधि व्यवस्था को भंग करने संबंधी मामलों की संख्या, यदि कोई एजेंट या कहें व्यक्ति आता है जो जो कानून व्यवस्था को भंग करने का प्रयास करता है, यदि कोई ऐसा मामला घटित हुआ है तो उल्लेख करना अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है। आगे मतदान केंद्र पर त्रुटियों और अनियमितताओं की रिपोर्ट यदि कोई हो तो भरना है, अन्यथा यहाँ निरंक कर देना है। आगे है क्या आपने मतदान प्रारंभ के पूर्व यदि आवश्यक हो तो मतदान के बीच किसी नई मतदान मशीन का उपयोग किया है तो उसके उपयोग में लाने के पूर्व और मतदान की समाप्ति पर जो आवश्यक घोषणाएं की हैं वो भरी गई हैं या नहीं, तो इसका उल्लेख करना है। और पीठासीन अधिकारी यहाँ पर अपनी सुवर्णक सील लगाएगा और हस्ताक्षर करेगा, स्थान डालेगा और यहाँ दिनांक डालेगा। इसके बाद जो है ये लिखा है कि यह डायरी मतदान मशीन, विजिट सीट, चौदह बिंदु की प्रेक्षक की रिपोर्ट और अन्य मुहरबंद लिफाफों के साथ आरओ अधिकारी को भेजनी चाहिए। तो इस प्रकार से पीठासीन की डायरी आपको भरना है। तो साथ इस प्रकार से मुझे विश्वास है कि आपको पीठासीन डायरी भरना आ गई होगी। यदि आपका कोई प्रश्न है तो आप जो है कमेंट कर हमसे पूछ सकते हैं। आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।